अडानी के मुद्दे को लेकर विपक्ष के सवालों में कितना दम है, ये आप सभी के मन में सवाल बना होगा। और लगातार आप सोच रहे होंगे कि कांग्रेस पार्टी, आम आदमी पार्टी, समाजवादी पार्टी जो बड़े दावे ठोक रही है अडानी और मोदी के संपर्क को लेकर, क्या ये सच है? नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता, स्वागत है आपका SPN9news में। देखिए, आपको बता दें दर्शकों कि सदन का सत्र चल रहा है और इस सत्र के दौरान rahul gandhi सहित तमाम जो कांग्रेस के नेता हैं वो अडानी और मोदी के संपर्क को लेकर एक के बाद एक बड़े खुलासे कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात तो निकल कर ये आती है कि जब देश के प्रधानमंत्री narendra modi संसद में कल अपनी स्पीच शुरू करते हैं तो एक नारा लगता है, अडानी मोदी भाई भाई, अडानी मोदी भाई भाई। इस नारे को देश के प्रधानमंत्री लगातार सुनते रहे, इसका कोई जवाब नहीं दिया और अपनी स्पीच को बरकरार रखा। प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से कांग्रेस पार्टी पर निशाना साधा। देश के प्रधानमंत्री ने कांग्रेस पार्टी के किए हुए कामों को जो है याद दिलवाया और साथ में ये बता दिया कि कांग्रेस पार्टी ने क्या किया और इन आठ और नौ सालों में bjp पार्टी ने क्या किया। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यहां पर यह खड़ा होता है कि nitin gadkari ने जो एक इंटरव्यू दिया, nitin gadkari ने अडानी को लेकर क्यों कुछ नहीं बोला? एक खबर सामने है, खबर में लिखा है कि आज तक के इस खास एक खास प्रोग्राम हुआ था, उस कार्यक्रम में जो है nitin gadkari पहुंचे थे। बजट आज तक में केंद्रीय मंत्री nitin gadkari शामिल हुए। गडकरी ने इस कार्यक्रम में सभी सवालों का तत्परता से जवाब दिया, बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और सवालों का जवाब दिया। हालांकि अडानी ग्रुप को लेकर संसद से सड़क तक मचे संग्राम के बारे में जब उनसे सवाल पूछा गया तो उन, तो उन्होंने इस बड़ी जो है साफ गोई से किनारा कर लिया, यानी कि इस बड़े सवाल से जो है यहाँ पर nitin gadkari ने भी किनारा कर लिया। तो सवाल ये उठता है कि nitin gadkari कटाक्ष करने के लिए जाने जाते हैं, nitin gadkari अपनी साफ सुथरी छवि के लिए जाने जाते हैं, nitin gadkari अगर bjp की गलती होगी तो बताने के लिए जाने जाते हैं और अगर विपक्ष की गलती होगी तो जो है आरोप लगाने के लिए जाने जाते हैं। यानी कि पूरा कुल, कुल मिलाकर अगर बात करें तो nitin gadkari की जो छवि है वो कहीं ना कहीं पूरे देश में प्रसिद्ध है और लोग उनकी छवि को पसंद करते हैं। लेकिन गडकरी ने अडानी के सवाल को लेकर जवाब क्यों नहीं दिया आज तक के इंटरव्यू में? दूसरी बात, जब विपक्ष में rahul gandhi narendra modi से सवाल पूछते हैं तो देश के प्रधानमंत्री सवाल का जवाब क्यों नहीं देते हैं? तो क्या फिर जो एक बॉन्ड बताया जा रहा है, जो एक बॉन्ड की बात की जा रही है कि narendra modi और अडानी का एक कनेक्शन है, क्या ये सच में कोई कनेक्शन है? लगातार देखा जाए तो पवन खेड़ा की बात कर लो, यहाँ पर rahul gandhi की बात कर लो, जयराम रमेश की बात कर लो, सुप्रिया श्रीनेत की बात कर लो, ये लगातार तस्वीर दिखा रहे हैं। तस्वीरों में दिखा रहे हैं कि जब देश के प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री नहीं थे, यानी कि गुजरात के सीएम थे, तब भी लगातार जो है अडानी से मुलाकात करते रहते थे। कई सारी तस्वीरें भी उन्होंने दिखाई। साथ में ये भी कहा कि अडानी भी गुजरात से आते हैं और मोदी भी गुजरात से आते हैं, तो भाई भाई का रिश्ता है। तो आपको क्या लगता है कि अगर nitin gadkari जैसे नेता इस बड़े सवाल से बचते हैं, इस बड़े सवाल से दूर हटते हैं, तो क्या सच में जो विपक्ष बात कह रहा है वो बात सही है? तभी मैंने शुरुआत में कहा था आपसे कि अडानी के मुद्दे पर विपक्ष के आरोप में, आरोपों में दम है क्या? अगर दम है और अगर सही आरोप हैं तो nitin gadkari को यहाँ जवाब तो देना चाहिए था। आज के इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देखते रहिए SPN9news।